Hello my beautiful friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? I hope अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए ये चार और पांच नंबर के कान्हा जी के लिए जो है ब्यूटीफुल हैट डिजाइन लेके आई हूँ। ये देखिए इस तरह का जो है ये मैंने हैट बनाया है। यहाँ पे एक फ्लावर बनाया है और नीचे जो है इस तरह से इसकी किनारी बनाई है। तीन कलर में जो है मैंने ये हैट बनाई है। ये देखिए बहुत ही प्यारी लग रही है, बहुत अच्छा सा जो इसका लुक आ रहा है। तो मैंने जो है ये चार और पांच नंबर साइज के कान्हा जी के लिए बनाई है। वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगी कि अगर आपको जीरो नंबर के कान्हा जी के लिए बनानी है या फिर जो है इससे बड़े साइज में बनानी है, जीरो से लेकर पंद्रह नंबर तक के कान्हा जी के लिए जो है ये मैं हैट का मेजरमेंट जो है वीडियो में बताऊंगी। वीडियो के लास्ट में मैं आपको पूरा बताऊंगी कि अगर आपको छोटे साइज में बनानी है या बड़े साइज में बनानी है तो किस तरह से जो है आप ये हैट बना सकते हैं। बहुत प्यारी लग रही है। यहाँ पे जो है मैंने इसके सिंगल क्रोशिया स्टिच यूज किया है। जब भी हम इस तरह की हैट बनाते हैं तो हम सिंगल क्रोशिया स्टिच ही यूज करें। इससे क्या होता है कि जो हमारी कैप होती है वो एकदम से स्टिफ रहती है, इस तरह से ही रहती है। अगर यही जो है हम डबल क्रोशिया स्टिच से ही बनाएंगे तो वो इस तरह से नहीं रहेगी, वो थोड़ी सी लूज लूज सी आती है। तो सिंगल क्रोशिया स्टिच से जो है इस तरह से स्टिफ आती है कैप। और ये जो लास्ट में मैंने ये बनाया है ये मैंने डबल क्रोशिया स्टिच यूज किया है और बाकी पूरी हैट में जो है मैंने सिंगल क्रोशिया स्टिच ही यूज किया है। इस तरह से इसकी डोरी भी बनाई है। तो चलिए जल्दी से जो है ये वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इंस्टा पे मुझे फॉलो करें, Facebook page मेरा लाइक करें। इन सभी का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए जल्दी से जो है कान्हा जी की ये हैट जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। हैट बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मैजिकल लूप बनाएंगे। ये इस तरह से फिंगर पे जो है इस तरह से धागे को घुमाएंगे और क्रोशियो को इस लूप के अंदर से ले जाकर जो है धागे को लेके आएंगे और इसको हम इसी तरह से यहाँ पे होल्ड करके रखेंगे। अब एक चेन लेंगे और इस लूप में जो है हमने छह सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। ये एक सिंगल क्रोशिया हो गया, दो, तीन, चार, पांच और छह। छह बार जो है हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। अब ये जो धागा है ये वाला, इसको जो है हम खींच लेंगे, टाइट कर लेंगे इसको एकदम से। और ये जो स्टार्टिंग में हमने एक चेन ली है यहाँ पे इसको जो है हमने स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है इस तरह से। अब एक चेन लेंगे और सेम इसी जगह में जो है हमने दो बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। जो ये हम एक चेन ले रहे हैं इसको हम काउंट नहीं करेंगे, हम यहाँ पे जो है दो बार सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। अब नेक्स्ट स्टिच में दो सिंगल क्रोशिया, ये एक बार सेम इसी जगह पे एक और बना लेंगे, दो सिंगल क्रोशिया। फिर नेक्स्ट स्टिच में दो सिंगल क्रोशिया। हर स्टिच में जो है हमने दो दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं।
जब हमने ये राउंड स्टार्ट किया था तो हमारे पास छह सिंगल क्रोशिया थे, तो इस राउंड में जो है हमारे पास टोटल बारह सिंगल क्रोशिया आएंगे। हर स्टिच में जो है हमने दो दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। तो राउंड कंप्लीट कर लें आप ये वाला। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको हमने जो स्टार्टिंग में एक चेन ली थी उस पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब एक चेन लेंगे और सेम यहीं पे जो है फर्स्ट वाली स्टिच पे जो है हमने दो बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो ये दो सिंगल क्रोशिया हो गए। फिर नेक्स्ट में जो है हम एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, उससे नेक्स्ट में जो है हम दो बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब इस राउंड में जो है हमने पहले हमने दो बार सिंगल क्रोशिया बनाने हैं, फिर नेक्स्ट में जो है हम एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, उससे नेक्स्ट में जो है दो बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार हम दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और एक बार जो है हमने एक बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो जब हमने राउंड स्टार्ट किया था तो हमारे पास जो है ये छह सिंगल क्रोशिया थे। सेकेंड राउंड में जो है ये हमारे पास बारह सिंगल क्रोशिया आए और थर्ड राउंड में जो है ये हमारे पास टोटल जो है अठारह सिंगल क्रोशिया आएंगे। तो इसी तरह से जो है आप ये राउंड जो है कंप्लीट कर लें। पहले दो बनाएंगे, फिर एक, फिर दो, फिर एक, दो, फिर एक। तो राउंड ये पूरा कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको हमने फर्स्ट चेन में जो है स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब एक चेन लेंगे और फर्स्ट स्टिच में जो है हमने एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। अब नेक्स्ट स्टिच में एक सिंगल क्रोशिया, उससे नेक्स्ट स्टिच में एक सिंगल क्रोशिया, उससे नेक्स्ट स्टिच में एक सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट स्टिच में एक सिंगल क्रोशिया। तो हर स्टिच में जो है हमने एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। हमारे पास ये टोटल अठारह सिंगल क्रोशिया हैं, तो हर सिंगल क्रोशिया के ऊपर जो है हमने एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। इस राउंड में जो है हमने कोई भी सिंगल क्रोशिया जो है इंक्रीज नहीं करना है। हर स्टिच पे जो है हम एक एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये आएगा। ये देखिए, तो ये हमारा first, second, third, fourth round है जिसमें जो है हमने एक भी स्टिच जो है अपना इंक्रीज नहीं करना है। तो ये देखिए यहाँ पे जो है टोटल मैंने जो है इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, टोटल जो है मैंने इसके आठ राउंड बनाए हैं। फर्स्ट जो फर्स्ट हमारा राउंड था उसमें हमारे पास जो है छह स्टिच थे। सेकेंड राउंड में जो है हमारे पास बारह स्टिच आए और थर्ड राउंड में जो है हमारे पास अठारह स्टिच आए। तो थर्ड राउंड तक जो है हमने अपने स्टिच जो है इंक्रीज करने हैं। सेकंड में भी हम करेंगे, थर्ड में भी करेंगे। जो ये फोर्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ और एट्थ, ये जो हमारे चार अब ये राउंड हैं इसको जो है हमने सेम ऐसे ही बनाना है। अठारह पे जो है अठारह सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। इसमें जो है हमने कोई भी स्टिच इंक्रीज नहीं करना है।
तो आप बाकी के ये राउंड जो है टोटल आठ राउंड आपने बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, चार राउंड ये हमने बना लिए। अब चार राउंड जो है हम और बना लेंगे और अठारह ही हमारे पास जो है स्टिचेस होने चाहिए, कोई इंक्रीज नहीं करना है। तो चार राउंड जो है हमारे सिंगल क्रोशिया के आएंगे, अठारह अठारह स्टिचेस हमने हर राउंड में बनाने हैं। तो इसी तरह से जो है आप ये राउंड कंप्लीट कर लें। ये देखिए टोटल जो है मैंने इसमें ये आठ राउंड बना लिए हैं। अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हमने एक चेन लेनी है और फर्स्ट स्टिच पे जो है हमने दो बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये एक बार हो गया, सेम इसी जगह पे एक बार और बनाएंगे, दो सिंगल क्रोशिया। नेक्स्ट पे दो सिंगल क्रोशिया, एक हो गया, एक और बना लेंगे, दो सिंगल क्रोशिया। फिर नेक्स्ट स्टिच पे दो सिंगल क्रोशिया। हर स्टिच पे जो है हमने दो दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। राउंड के लास्ट में जो है ये हमारे पास टोटल अठारह स्टिचेस थे, तो अठारह के अठारह स्टिचेस पे जो है हमने यहाँ पे दो दो जो है सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। तो टोटल ये हमारे पास अब थर्टी स्टिचेस आएंगे, thirty six sorry thirty six stitches जो हैं ये टोटल हमने बनाने हैं। इस तरह से हर स्टिच पे जो है हमने दो दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। जब हमने ये राउंड लास्ट किया था तो हमारे पास अठारह स्टिचेस थे, तो अठारह के अठारह स्टिचेस पे जो है हमने ये दो दो सिंगल क्रोशिया बना लेने हैं। तो टोटल हमारे पास ये जो है थर्टी सिक्स स्टिचेस हो जाएंगे। ये इस तरह से, इस तरह से ये आएगा। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। दो दो स्टिचेस जो है हर स्टिच में हमने बना लेने हैं। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको हमने फर्स्ट स्टिच पे जो है यहाँ पे हमने स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब एक चेन लेंगे और धागे को जो है हम अपने कट कर लेंगे। अब दूसरा धागा जो है हम यहाँ पे ज्वाइन करेंगे। लास्ट राउंड जो है हम इसमें स्टार्ट करेंगे अब। तो सेम इसी जगह पे जो है हम सबसे पहले दूसरे धागे को ज्वाइन कर लेंगे। इस तरह से स्लिप स्टिच के साथ जो है हमने इसको ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पे जो है देखिए एक दो, दो चेन लेनी है और सेम इसी जगह पे जो है हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये टोटल जो है हमारे पास ये तीन स्टिच आएंगे। वैसे तो हम डबल क्रोशिया की हाइट के लिए जो है तीन की चेन लेते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है मैंने दो की ही चेन ली है। तो दो की चेन ली, फिर सेम जगह पे जो है हमने दो डबल क्रोशिया बनाए। अब एक दो, दो स्टिच जो है हमने स्किप करने हैं और थर्ड वाले स्टिच पे जो है हमने स्लिप स्टिच कर देना है। फिर एक दो, दो चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाने हैं। ये एक बार हो गया, सेम इसी जगह पे एक बार और बना लेंगे दो डबल क्रोशिया।
फिर एक, दो दो स्टिच जो है हम स्किप कर देंगे। ये वाला, ये देखिए नजदीक से मैं आपको दिखाती हूँ, ये वाला और ये वाला, दो स्टिच जो है हमने स्किप कर देने हैं और थर्ड वाले पे जो है हमने स्लिप स्टिच करना है। फिर एक, दो, जहां पे हमने स्लिप स्टिच किया वहीं पे जो है हमने दो चेन लेनी है और सेम उसी जगह पे हमने जो है दो बार डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक बार हो गया, एक बार और बना लेंगे, दो डबल क्रोशिया। फिर एक, दो, दो स्टिच जो है हमने अपने स्किप कर देने हैं, एक और दो, और थर्ड में जो है हमने स्लिप स्टिच करना है। और जहां पे हम स्लिप स्टिच कर रहे हैं जिस स्टिच के ऊपर, वहीं पे हमने दो चेन लेनी है और सेम जगह पे जो है हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाने हैं। फिर दो स्टिच जो है स्किप करके थर्ड में जो है स्लिप स्टिच करना है और स्लिप स्टिच के ऊपर ही जो है हमने दो चेन लेकर हमने जो है दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो ये इस तरह से जो है इसका बॉर्डर आएगा, इस तरह से कट कट वाला जो है इसकी ये किनारी आएगी। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड के लास्ट में ये देखिए हमारे पास ये दो स्टिचेस जो है रहते हैं। तो सबसे पहले जहां से हमने ये स्टार्ट किया था यहाँ पे ये देखिए, तो यहाँ पे जो है हमने एक बार स्लिप स्टिच कर लेना है और एक बार जो है हम ये हमने जो स्टार्टिंग में दो चेन ली थी इसकी सेकंड वाली चेन पे जो है हमने स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर लेना है इस तरह से। और यहाँ पे हमने एक चेन लेकर जो है धागे को अपने कट कर देना है। वर्क को हम यहाँ पे क्लोज कर देंगे और धागे को जो है हमने बैक साइड पे सिक्योर कर लेना है। तो ये इस तरह से ये देखिए आएगा। अब जो है हम यहाँ पे ये इस तरह की हैट पे जो है ये फ्लावर और ये डोरी बनाएंगे। ये जो ये वाली डोरी हमने बनाई है तो इस तरह की हम डोरी बनाएंगे। तो देखिए किस तरह से बनानी है। तो सबसे पहले जो है इस डोरी को और इस फ्लावर को बनाने के लिए जो है हम एक मैजिकल लूप बनाएंगे। तो इसके लिए जो है सबसे पहले हम थोड़ा सा धागा जो है एक्स्ट्रा छोड़ देंगे। हमने इतना धा, धागा इसमें जो है छोड़ना है ताकि हमारी सतारह से अठारह चेन जो है इसमें बन जाए। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा धागा छोड़ के जो है यहाँ बीच में जो है एक मैजिकल लूप बनाएंगे। इस तरह से जो है हमने एक मैजिकल लूप जो है मैजिकल सर्कल जो है यहाँ पे ये बनाना है इस तरह से। अब यहाँ पे देखिए हमने एक, दो, दो चेन लेनी है और इसी लूप के अंदर जो है हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। आप ये फ्लावर जो है डबल क्रोशिया से भी बना सकते हैं और हाफ डबल क्रोशिया से भी। मैं इसको हाफ डबल क्रोशिया से बना रही हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरह से तीन बार जो है हमने यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। एक बार हो गया, दो बार और तीन बार। तीन बार जो है ये हमने हाफ डबल क्रोशिया बना लिया और सेम इसी लूप में जो है तीन हाफ डबल क्रोशिया बनाने के बाद जो है हमने स्लिप स्टिच करना है। फिर से तीन बार जो है हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक बार हो गया। तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाने के बाद जो है हमने स्लिप स्टिच कर देना है। ये इस तरह से, इस तरह से धागा लेंगे।
का एक कर देंगे। तीन बार जो है हाफ डबल क्रोशिया हो गया। अब स्लिप स्टिच कर देंगे यहाँ पे ये इस तरह से। अब फिर से तीन बार जो है हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। तीन बार जो है हम इस तरह से करेंगे, तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर स्लिप स्टिच कर देंगे। तो ये तीन बार हमने इस तरह से करना है। ये तीन बार जो है ये देखिए हाफ डबल क्रोशिया हो गया। अब सेम इसी जगह पे जो है हमने स्लिप स्टिच कर देना है ये इस तरह से। अब इस धागे को जो है हम खींच लेंगे, ये इस तरह से टाइट कर लेंगे इसको, ये इस तरह से। ये देखिए इस तरह से जो है ये फ्लावर आएगा। ये देखिए अब यहाँ पे जो हमने ये दो चेन ली है इस पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है इस तरह से। ये ज्वाइन कर दिया तो ये इस तरह से जो है देखिए हमारा फ्लावर आएगा। ये इस तरह से बनकर जो है ये फ्लावर आएगा। तो देखिए अब क्या करना है, यहाँ पे हमने एक, अब हम धागा कट नहीं करेंगे, चेन ऐसे ही हम आगे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह। अठारह जो है मैंने चेन बना ली है। या तो आप इस तरह से जो है इसको देख लें कि ये कितनी आ रही है, इस तरह से थोड़ी सी जो है ये अंदर जब हम इसको अंदर की तरफ को लेके जाएंगे और इसको नॉट लगाएंगे तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा ही लेकर चलें आप, तो आपकी ये सतारह या अठारह चेन जो है यहाँ पे इस तरह से आएंगी। तो अब यहाँ पे जो हम इसको क्लोज कर देते हैं, यहाँ पे एक चेन लेकर जो है हम अपना धागा जो है कट कर देते हैं इसको। और जो ये दूसरी तरफ जो है हमने धागा छोड़ा हुआ है, ये एक्स्ट्रा जो हमने ये इसमें धागा छोड़ा है, तो इसमें भी जो है आप इसी तरह की जो है चेन बना लें। इसी तरह जिस तरह से हमने यहाँ पे चेन बनाई है उसी तरह से जो ये हमने धागा छोड़ा है इसमें भी हम चेन बना लेंगे। मैंने इस तरह से ये कंप्लीट कर लिया है। तो अब क्या करना है, ये इस तरह से अपनी कैप के इसको बिल्कुल सेंटर में रखना है, या जहां भी आप इसको लगाना चाहते हैं सेंटर में, साइड में लगाना चाहते हैं, तो इस तरह से आप इसको रख लें और इस तरह से जो है इसको पीछे की साइड लेके जाएंगे इस तरह से। और यहाँ पे जो है आप चाहें तो यहाँ पे भी जो है आप अपना इसको जो है नॉट लगा सकते हैं, ये इस तरह से नॉट लगा लेंगे इसको। तो आप चाहें तो यहाँ पे भी जो है इसको इस तरह से नॉट लगाकर जो है बंद कर सकते हैं, या फिर आप जो है क्रोशियस की हेल्प से ये इस तरह से, ये देखिए यहाँ पीछे से जो है इस तरह से जो है इस डोरी को खींच के आप अंदर की तरफ को ले जाएं इस तरह से। इसको मैं यहाँ पीछे की साइड को ले जाऊंगी ये इस तरह से, और सेम इसी जगह पे दूसरी डोरी को भी मैं ले जाऊंगी पीछे की साइड को। इससे जो है ये जो है नीट एंड क्लीन आएगा इस तरह से। नॉट लगाकर जो है मैं इसको पीछे की साइड ले जाऊंगी ये इस तरह से, और यहाँ पे नॉट लगा के जो एक्स्ट्रा डोरी होगी उसको कट कर लेंगे।
इस तरह से इसको नॉट लगा लेंगे और एक्स्ट्रा डोरी को जो है हमने यहाँ पे कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से ही आएगा। आप चाहें तो देखिए जहाँ पे ये मैंने नॉट लगा के इसको पीछे किया है और इस वाली कैप में जो है मैंने इसको पीछे करके फिर नॉट लगाई है। वो यहाँ पे ऊपर जो है मैंने नॉट नहीं लगाई है और इसमें जो है मैंने यहाँ पे ऊपर नॉट लगाई है। तो आप दोनों तरीकों से कर सकते हैं, या तो नॉट लगाकर जो है इसको पीछे की तरफ इस तरह से सिक्योर कर लें, या तो बिना नॉट लगाए जो है आप इसको पीछे की तरफ सिक्योर कर लें। अब यहाँ पे आप या तो कोई मोती लगा सकते हैं या कोई स्टोन लगा सकते हैं या इसको एज it is ऐसे भी रहने दे सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ही प्यारी लग रही है ये देखिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपको जो है ये और साइज में बनाना है तो किस तरह से जो है आपको ये बनाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे पूरा ये लिखा हुआ है। अगर आपको ये जीरो और एक नंबर के कान्हा जी के लिए बनाना है तो टोटल जो इस ड्रेस में, सॉरी इस कैप में जो है हमारे पास ये हमने 18 स्टिचेस किए थे, तो इसमें जो है आपको टोटल ये 12 स्टिचेस ही करने हैं, 18 नहीं करने हैं, 12 स्टिच करने हैं। और जो ये टोटल मैंने 8 राउंड बनाए हैं तो इसमें आपको 3 या 4 राउंड बनाने हैं। अब ये 2 और 3 नंबर के कान्हा जी की अगर आप कैप बना रहे हैं तो टोटल स्टिच जो है 16 होने चाहिए और राउंड जो है हमारे पास 5 या 6 आने चाहिए। ये आप जो है जब आप ये कैप बनाएंगे तो कान्हा जी को पहनाकर देख लें, पहले 5 राउंड बनाएं, फिर उसके बाद देख लें आप कैप पहनाकर, आप चाहें तो फिर एक राउंड एक्स्ट्रा और भी कर सकते हैं। 4 और 5 के लिए जो है टोटल स्टिच 18 होंगे और राउंड 8 होंगे। 6 और 7 नंबर के कान्हा जी के लिए टोटल स्टिच जो है इसमें हम 22 करेंगे और राउंड जो है हमने 8 ही बनाने हैं। जैसे हमने ये 18 किया, फिर उससे नेक्स्ट राउंड में जो है हमने फिर 4 स्टिचेस और बढ़ा लिए, तो ये टोटल राउंड जो है इसमें भी जो है 8 ही रहेंगे। फिर 8 और 9 नंबर के कान्हा जी के लिए जो है टोटल स्टिचेस जो है 24 होंगे और राउंड जो है हमने 9 या 10 बनाने हैं। फिर 10 और 12 नंबर के कान्हा जी के लिए टोटल स्टिच जो है यहाँ पे हमारे पास 26 होंगे और राउंड जो है हमने ये 10 बनाने हैं। स्टार्ट हम 6 से ही करेंगे, फिर स्टिचेस जो हैं बढ़ाते जाएंगे हर राउंड में। जैसे मैंने इस 4 राउंड में नहीं बढ़ाए हैं, तो जैसे आप बड़े साइज में बना रहे हैं, जैसे हम ये 10 और 12 नंबर के कान्हा जी के लिए बना रहे हैं, तो 18 के बाद नेक्स्ट राउंड में जो है हमने 26 स्टिचेस बढ़ाने हैं, तो इसमें जो है हम फिर 8 स्टिच और बढ़ा लेंगे। नेक्स्ट राउंड में जो है 8 स्टिच जो है हमने और बढ़ा लेने हैं और राउंड जो है इसमें टोटल हमारे पास 10 आएंगे। जो ये हमने 8 बनाए हैं तो टोटल ये हमारे पास 10 11, आप 10 या 11 कर सकते हो। और जो 13 से लेकर 15 नंबर तक के साइज के कान्हा जी हैं उनमें जो है स्टिचेस जो है हमने ये 28 या 30 करने हैं। यहाँ पे जो है हमने 18 किए हैं उसकी जगह हमने 28 या 30 करने हैं और टोटल राउंड जो है इसमें ये 12 होंगे। जो हमने 8 बनाए हैं उसमें ये 12 होंगे। या जब भी आप जो है कान्हा जी की कैप बनाएंगे, जिस भी साइज में बनाएंगे, तो आप जैसे आधी बनाकर जो है kanha ji को पहनाकर देख लें कि कितने राउंड में जो है ये फिट आ रही है और बाकी का ये जो दो राउंड है ये तो सेम ही रहेंगे। हर स्टिच पे जो है दो दो सिंगल क्रोशिया बनाने हैं और फिर बाहर ये जो है किनारी बनानी है हमने इस तरह से, और फिर ये फ्लावर और ये डोरी हमने बनानी है। तो देखिए इस तरह से जो है ये kanha ji के लिए जो है हैट बनकर तैयार हुई है, बहुत प्यारी लग रही है। आप इस फ्लावर में जो है स्टोन भी लगा सकते हैं, मोती लगा सकते हैं या इसको एज इट इज ऐसे भी रहने दे सकते हैं, बहुत प्यारी लग रही है। kanha ji भी जो है इस हैट में बहुत प्यारे लगते हैं, क्यूट से लगते हैं। आप किसी भी ड्रेस के साथ मैचिंग जो है इस हैट को बना सकते हैं। तो वीडियो मेरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके आप मुझे बताएं कि आपको जो है ये वीडियो मेरी कैसी लगी और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.